नेक्स्ट जो तीसरी राशि है मिथुन राशि, उसकी तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं कि ये जो मार्गी होना, शनि का मार्गी होना जो तीसरी राशि मिथुन है उनके लिए क्या लेकर आया है।
नेहा, मिथुन राशि ऐसी राशि है जहां पर शनि दो भावों के स्वामी हो जाते हैं, एक अष्टम के और एक नौवें भाव के।
जी।
और मिथुन राशि के जातक ऐसे होते हैं जिनको लाइफ में बहुत मुश्किल से शनि आते हैं, बहुत मुश्किल से, या तो बिल्कुल स्टार्टिंग में आ जाएंगे या बहुत मुश्किल से आएंगे।
जी।
वैसे एक पुष्य नक्षत्र जो होता है वो आता है kark rashi में, तो स्टार्टिंग में उनको आता है, तो इनको तो शनि बहुत मुश्किल से आएंगे, मीन आएंगे तो बिल्कुल अर्ली आ जाएंगे। मान लीजिए इनका जन्म गुरु के नक्षत्र में हुआ है तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ही शनि निकल जाएंगे। kark rashi वालों के साथ भी ऐसा ही होता है, kark rashi का भी शनि पहले ही निकल जाता है, उनको जा, आगे जाकर दशा मिलती है बुध की, शनि के बाद बुध आता है, तो जब करियर के पीक में होते हैं तो बुध की दशा होती है।
जी।
तो जितने भी बच्चे इस राशि में पैदा हुए हैं मिथुन राशि में, उनके लिए शनि या तो निकल चुके हैं या इस समय फेस चल रहा है या फेस चल रहा है। और ये राशि ऐसी है नेहा, तीन, सात और ग्यारह, ये राशियां ऐसी राशि हैं जो शनि जब आता है तो वो पीक पीक वाला पीरियड होता है। मान लीजिए किसी का जन्म हुआ है गुरु के नक्षत्र में, सोलह साल गुरु चलेगा, फिर उन्नीस साल के लिए शनि आ जाएंगे, यानी कि सोलह साल के बाद ही उन्नीस साल के लिए शनि आ गए।
जी।
तो वो करियर का टाइम होता है, बीस से लेकर पैंतीस साल का समय हमारा हमारा करियर का होता है। मान लीजिए उससे भी पहले मंगल की दशा में बच्चा पैदा हो गया, मंगल के भी दोनों दो नक्षत्र इस राशि में आ जाते हैं, एक आधा नक्षत्र आ जाता है, तो मंगल के पहले तीन चार साल मिल गए, फिर गुरु के सोलह साल मिल गए, उसके बाद शनि आता है। तो जब करियर का पीक आता है ना, तो शनि इनके लिए चल रहा होता है।
जी।
तो शनि तीन, सात और ग्यारह राशियां जो है उनके लिए करियर में पीक में शनि आते हैं। तो यहाँ पर यदि आपकी एज ये है तो आपके ऊपर शनि चल रहा है, निश्चित तौर पर शनि की महादशा चल रही है, और शनि आपकी कुंडली में अष्टम के भी स्वामी बनते हैं और भाग्य स्थान के भी स्वामी बनते हैं। तो निश्चित तौर पर चूंकि दशा अष्टमेश की चल रही है तो आपको थोड़ा सा सावधान रहना है। कहां पर? ड्राइविंग के समय। ड्राइविंग प्लीज स्लो करिए। एज में जब जब आप एज में यंग होते हैं तो आपके जोश होता है और वो मंगल के कारण होता है, और आप जोश जोश में कई बार नेहा दुर्घटना हो जाती है। हमने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं, माँ बाप ने गाड़ी ले दी, दो सौ की स्पीड में भगाई और बाद में पता लगा कि पैसे भी गए, गाड़ी भी गई और बंदा भी गया।
जी।
तो यह काम मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर शनि अष्टमेश हो, अष्टमेश भी है, दशा भी चल रही होगी, आप यदि यंग हैं तो कोशिश करिए कि आप गाड़ी स्लो चलाइए। ये सबसे पहली चीज़ है आपके लिए ध्यान में रखने वाली। दूसरा, <clears throat> Neha, Shani भाग्य स्थान के स्वामी होकर भाग्य स्थान में आकर बैठ गए, ये बहुत अच्छी स्थिति है।
जी।
ये बहुत अच्छी स्थिति है और यहाँ पर मार्गी हो गए। दशानाथ का मार्गी हो जाना मिथुन राशि के उन जातकों के लिए जिनके ऊपर इस समय शनि की महादशा चल रही है, आपको बहुत अच्छे फल देगा। कोई भी काम आप करेंगे, किसी भी तरह का आप काम करेंगे, क्योंकि वो कुंडली का सबसे पवित्र स्थान यानी कि सबसे अच्छा भाव नौवां भाव होता है, वहां पर आकर प्लैनेट बहुत अच्छे फल करते हैं। हालांकि यहाँ शनि का गोचर जो है वो शास्त्रों के मुताबिक नौवें भाव का गोचर शुभ नहीं कहा गया, लेकिन अशुभ भी नहीं है, अशुभ भी नहीं है। यदि शनि चल रहा है आपकी कुंडली में तो निश्चित तौर पर चल रहा होगा और चल रहा है, और शनि ने आपकी कुंडली में अष्टक वर्ग में, अष्टक वर्ग एक ऐसा चार्ट होता है जहां पर हमें पता लग जाता है कि गोचर आपके लिए कैसा रहेगा। उसके मार्क्स अच्छे हैं शनि के, तो निश्चित तौर पर आपको उसका बहुत अच्छा फल मिलेगा। आप, आप सिर्फ कर्म का ध्यान रखिए, आपने कर्म क्या करना है, आपने कर्म अच्छा किया और उसका फल आपको गारंटेड अच्छा आएगा। नेहा, बहुत सारे लोग हैं जो दिन रात प्रयास करते रहते हैं लेकिन फल नहीं मिल पाता, वो पोजीशन होती है शनि की, उन, उनकी पोजीशन अच्छी नहीं होती।
जी।
लेकिन यहाँ पर स्थिति यह है कि आप कुछ भी करेंगे तो आपकी माटी सोना बनेगी। कोशिश करिए कि आप अपनी इंटेंशन क्लियर रखिए और आपके लिए समय बहुत अच्छा है। आपके लिए गुरु ग्यारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं, शनि नौवें भाव में गोचर कर रहे हैं और राहु दसवें भाव में गोचर कर रहे हैं। तो नौवां कर्म, नौवां भाग्य, दसवां कर्म और ग्यारहवां आपका फल, तीनों ही ग्रह, राहु का गोचर भी शुभ, गुरु का गोचर भी शुभ, शनि भी आपके लिए अच्छा। तो ये चीज जो है मिथुन राशि के जातकों के लिए बहुत अच्छी है। करोड़पति बनाने वाली है या नहीं, वो, वो astrology हमें नहीं आती <laughs> क्यों, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जिसमें लिखा है कि करोड़पति बन जाएंगे, लॉटरी लग जाएगी।
जी।
ऐसा नहीं होगा, कर्म करेंगे तो ही फल मिलेगा। लेकिन शनि की दृष्टि कहाँ पर जा रही है, तीसरे भाव के ऊपर नेहा सीधी, तो सिबलिंग्स के साथ रिलेशनशिप को लेकर हो सकता है कि कहीं ना कहीं कोई दिक्कत आ जाए।
हम्म।
जिनको सर्वाइकल का इशू है थोड़ा बहुत, वो ध्यान रखिए जरूर, क्योंकि श-, ये, ये जो तीसरा भाव होता है ये राइट शोल्डर, हम मेडिकल astrology में इसको राइट शोल्डर देखते हैं, तो वहां पर कहीं ना कहीं दिक्कत आ सकती है। वो आप भार को उठाते समय, क्योंकि यहाँ बहुत सारा जो यंगस्टर्स हैं वो वेट लिफ्टिंग भी करते हैं, तो थोड़ा सा कोशिश करिए कि जो वेट लिफ्ट करना है धीरे से करिए, आसानी जितना उठा सकते हैं उतना ही उठाइए, क्योंकि यहाँ पर ये वेन आपकी पुल हो सकती है।
जी।
शनि की दृष्टि इस भाव के ऊपर सीधी जा रही है। शनि जितने मर्जी अच्छे हों, दृष्टि उनकी खराबी होगी। ये एक क्लियर कट, अ, मैंडेट है इसमें astrology में कि पाप ग्रह की दृष्टि अच्छा फल नहीं करती। तो यहाँ पर आपका ये शोल्डर खास तौर पर मैं मार्क भी कर रहा हूँ, ये यहाँ पर दिक्कत हो सकती है। एक दूसरा, शनि की दृष्टि छठे भाव के ऊपर है। छठा भाव रोग ऋण शत्रु का भाव होता है, तो किसी की भी गारंटी लेने से बचिए जरूर। कोई भी व्यक्ति बोले कुछ भी करे कि साइन कर दीजिए, कई बार ऐसा होता है नेहा इंश्योरेंस एजेंट आया या कोई आया, आपने साइन कर दिया आंखें मूंद कर, बाद में पता लगा ये तो लिटिगेशन वाला मामला था, फंस गए।
जी।
तो किसी भी चीज़ के ऊपर साइन नहीं करने, किसी की गारंटी नहीं लेनी, किसी को पैसा उधार नहीं देना। पैसा उधार दिया तो आपका पैसा फंस जाएगा और फिर लंबे समय तक वापस नहीं आएगा, क्योंकि शनि की दृष्टि यहाँ पर ही रहेगी अब अगला डेढ़ साल। तो यहाँ पर कोशिश करिए कि किसी की गारंटी मत लीजिए। कोई प्रॉब्लम आती है फिजिकल थोड़ी बहुत आती है तो कोशिश करिए कि उसको क्योर करिए, इमीडिएट डॉक्टर की सलाह लीजिए, नहीं तो चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। हालांकि अष्टम जो है वो शनि का ही भाव है, लेकिन बहुत सारे लोग, जैसे मैं बता रहा हूँ कि शनि की महादशा से गुजर रहे होंगे इस समय इस राशि के, तो कोशिश करिए कि इग्नोर मत करिए, चीज़ें थोड़ी सी गड़बड़ हो सकती हैं फिजिकली। हाँ, मेजर कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है, ये ये चीज़ है। फेवरेबल पॉइंट आपके ज़्यादा है, अनफेवरेबल पॉइंट कम है। नेहा, ग्यारहवें भाव के ऊपर शनि की दृष्टि है, हो सकता है कि वहाँ पर आपको यदि प्रमोशन मिलना है तो वो थोड़ा सा डिले हो जाए, लेकिन मिलेगा ज़रूर।
जी।
ये चीज़ है क्योंकि चंद्रमा से ग्यारहवें गुरु है तो गुरु भी अपने प्रभाव करेंगे। हालांकि गुरु जिस भाव में बैठते हैं उस भाव की हानि करते हैं, जहाँ पर उनकी दृष्टि होती है वहाँ पर फल अच्छा करते हैं। तो गुरु की दृष्टि यहाँ पर नेहा पंचम में है, ये भाव ये ग्रह आगे निकल जाएंगे। जो हमें क्वेश्चन आनंदी वाला आया था कि क्या संतान आ सकती है, तो इस भाव में संतान भी आ सकती है।
जी।
मिथुन राशि के जातकों के लिए नेहा गुरु की दृष्टि के कारण शादी भी हो सकती है, संतान भी आ सकती है। गुरु की दृष्टि तीसरे भाव के ऊपर है, वहां पर आप करेज के साथ काम करेंगे, डिटर्मिनेशन के साथ काम करेंगे, पूरी कन्विक्शन के साथ काम करेंगे, तो पॉजिटिव पॉइंट आपके ज़्यादा है। इस जो ट्रांजिट प्लानिटरी ट्रांजिट है उसमें जो बदलाव हुआ है, वक्री से मार्गी हुए हैं, नेगेटिव कम है, लेकिन जहां पर नेगेटिव है वहां पर आप ध्यान जरूर रखिए, ड्राइविंग स्लो करिए, वेट लिफ्ट करते समय ध्यान रखिए, और आप एक चीज़ ये वाला कर्ज मत दीजिए, किसी को पैसा मत दीजिए, किसी की गारंटी मत लीजिए, ये चीज़ें आप ध्यान में रखिए, अदरवाइज आपके लिए समय अच्छा है। हाँ, नेगेटिव मत सोचिएगा क्योंकि केंद्रीय प्रभाव आपका भी नेगेटिव है। नेहा यहाँ पर देखेंगे तो राहु केतु केंद्र में है, इस केंद्र में पॉजिटिविटी देने वाला कोई ग्रह नहीं है। गुरु बाहर है, बाहर ही बैठे रहेंगे, यहाँ पर अंदर नहीं आएंगे इस केंद्र में, तो केंद्रीय प्रभाव नेगेटिव रहेगा।
जी।
यदि कोई चीज़, कोई बात होती है, किसी के साथ कम्युनिकेशन, मिसकम्युनिकेशन होता है, तो कोशिश करिए कि उसका पॉजिटिव मतलब निकालिए। नेहा कई बार क्या होता है, हम सामने वाले को फ़ोन करते हैं, फ़ोन नहीं उठाता सामने वाला, एक बार किया नहीं उठाया, दूसरी बार किया नहीं उठाया, हम ये सोच लेते हैं सामने वाला बंदा नज़रअंदाज कर रहा है, हम ये हाँ ओवर थिंक करते हैं।
जी। जी, ओवरथिंक कर लेते हैं,
हम ये कभी नहीं सोचते कि सामने वाला बंदा बिजी हो सकता है, मीटिंग हो मीटिंग में हो सकता है, उसका मोबाइल उसके पास नहीं हो, साइलेंस पे लगा हो सकता है, चार्जिंग पे कहीं पर पड़ा पड़ा हो सकता है।
बिजी भी हो सकता है, राइट।
ये हम कभी नहीं सोचेंगे, हम यही सोचेंगे यार मेरा फ़ोन नहीं चुका, what what the hell he is, है ना। तो ये नहीं सोचना है, नेगेटिव प्रभाव आएगा लेकिन इसको पॉजिटिव में लेके जाने की कोशिश करिए। यदि ये करेंगे।